बॉलीवुड के दिग्गज फिल्म मेकर जेपी दत्ता और एक्ट्रेस बिंदिया गोस्वामी की बेटी निधि दत्ता इस साल दिसंबर में शादी करने जा रही है। निधि ने पॉपुलर निर्देशक binoy gandhi को अपने जीवन साथी के रूप में चुना है। दिसंबर में शादी से पहले निधि और बिनॉय की कल सगाई है। गुरुवार को निधि की मेहंदी सेरेमनी हुई। निधि की मेहंदी सेरेमनी में खूब नाच गाना हुआ और पूरे परिवार ने जमकर जश्न मनाया। इस दौरान निधि पिंक कलर का सूट पहने फूलों वाली पिंक ज्वेलरी किए बेहद खूबसूरत लग रही है। वहीं घर की सजावट भी पिंक कलर के फूलों से की गई है। निधि की मेहंदी सेरेमनी में Sara Ali Khan अपनी मां Amrita Singh के साथ पहुंची थी। सारा डार्क पिंक कलर के सूट में प्यारी लग रही थी। वहीं फेमस मेहंदी आर्टिस्ट वीणा नागदा ने सारा और Amrita Singh के हाथों पर शगुन की मेहंदी भी लगाई है। सारा के अलावा टेलीविजन के पॉपुलर कपल Dipika Kakar और Shoaib Ibrahim भी निधि की मेहंदी सेरेमनी में नजर आए। दीपिका JP दत्ता के परिवार से काफ़ी अच्छे ताल्लुक रखती है और उनके परिवार के सदस्य की तरह है। दीपिका ने भी इस सेरेमनी में शगुन की मेहंदी लगवाई। इनके अलावा एक्ट्रेस Akansha Ranjan Kapoor अपनी बहन अनुष्का रंजन के साथ नजर आई। बॉर्डर और एलओसी कारगिल जैसी फिल्में बनाने वाले निर्देशक जेपी दत्ता ने अपनी बेटी की सगाई पर कहा, बिंदिया और मैं बिनॉय के साथ अपनी बेटी निधि की सगाई की घोषणा करते हुए बहुत खुश हूँ। बच्चे एक दूसरे को कई सालों से जानते हैं। इस खुशी को मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता। मेहंदी समारोह के तुरंत बाद निधि ने बताया, उन्होंने कोविड नाइन्टीन और आंशिक लॉकडाउन के बावजूद सगाई का फैसला इसीलिए किया क्योंकि एक परिवार के रूप में हम हमेशा भगवान गणेश की उपस्थिति वाले ग्यारह दिनों के दौरान सभी शुभ कार्यों को करते हैं और यह एक ऐसी परंपरा है जिसे मेरे माता-पिता कायम रखना चाहते हैं। इसीलिए हमारी सगाई पच्चीस लोगों की मौजूदगी में एक छोटी सी सेरेमनी में की जाएगी। अपनी लव स्टोरी के बारे में बात करते हुए निधि ने कहा, मेरे माता-पिता की प्रेम कहानी और हमारी लव स्टोरी के बीच बहुत सारी समानताएं हैं। मॉम और डैड की मुलाकात सरहद नामक एक फिल्म के दौरान हुई थी, जो कि डैड द्वारा निर्देशित थी और मॉम उसमें अभिनय कर रही थी। हालांकि वह फिल्म कभी रिलीज नहीं हुई, पर वह मेरे मॉम डैड को साथ ले आई। ठीक उसी तरह बिनॉय को हमारी कंपनी के लिए एक फिल्म का निर्देशन करना था और मुझे उसमें अभिनय करना था। फिर से वह फिल्म कभी रिलीज नहीं हुई, लेकिन हमारी खुशी की शुरुआत हुई।
बिनॉय मेरी मुस्कान का कारण है और मेरा सपोर्ट सिस्टम है। वहीं निधि से अपने रिश्ते के बारे में बात करते हुए बिनॉय कहते हैं, निधि मेरा ब्रह्मांड है। वह मुझे हर तरह से बेहतर महसूस करवाती है। अगर मैं खुश रहना चाहता हूँ तो मैं उसे फ़ोन करता हूँ। अगर मैं किसी चीज़ से दुखी हूँ तो मैं उसे फ़ोन करता हूँ। यदि कुछ स्क्रिप्ट का विचार है तो मैं उसे फ़ोन करता हूँ। मूल रूप से मेरा दिल उसकी वजह से धड़कता है। वह मेरी सबसे अच्छी दोस्त, मेरी मार्गदर्शक और सबसे महत्वपूर्ण बात मेरे जीवन का प्यार है। आपको निधि दत्ता और binoy gandhi की यह जोड़ी कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें गजब खबरें।